एनआरसी में किसने सपोर्ट किया था बीजेपी को? जेडीयू वालों ने किया था। राष्ट्रीय जनता दल महागठबंधन में कौन आया था? जेडीयू वाले आए थे। उन्होंने सरकार किससे, किसके साथ कमिटमेंट किया पब्लिक में आकर के कि मैं महागठबंधन का अंग हूँ और महागठबंधन ने उसे मुख्यमंत्री बनाया। वो क्या किए? वो हमें महागठबंधन को ताक में रख करके जिसका वोट लिया उसके साथ उसको धोखा दे करके फिर कहाँ जाकर के मिल गया बीजेपी के साथ। क्योंकि उनको पता है कि आगे इलेक्शन आना है और मुझे इलेक्शन लड़ना है, इलेक्शन लड़ना है तो मुझे सारे लोगों का वोट चाहिए। जब उसने देखा कि एक मास ये एनआरसी को लेकर के मेरे खिलाफ जा रहा है तो उन्होंने एक स्टेटमेंट निकाल दिया कि मैं यहाँ लागू नहीं होने दूंगा। आपने लिखित में क्या दिया है? आज तक एक लेटर दिखा दीजिए। आपने ये बता दीजिए कि विधानसभा से किसी चीज़ को पारित कर दिया है कि नहीं।
वालेकुम, नमस्कार, आदाब। मैं आपका दोस्त रियाज राही और आप लोग देखना शुरू कर चुके हैं आपका अपना चैनल APNA GAON। दोस्तों, APNA GAON में चुनावी हलचल को लेकर के तीखे सवालात किए जा रहे हैं आपके प्रत्याशी और प्रतिनिधियों से। आज हमारे साथ हैं हमारे ख़ास मेहमान राजद जिला अध्यक्ष किशनगंज सरवर आलम साहब। तो चलिए पहले उन्हीं से उनकी तारुफ पूछते हैं। सर, हमारे व्यूअर्स को आप अपने तारुफ बताएं, आप क्या हैं और आप कहाँ तक पढ़ाई किए हैं और आपका राजनीति में रुचि आप क्यों ले रहे हैं?
सबसे पहले तो आपके माध्यम से जितने सारे लोग मुझे सुन रहे हैं, सब सुनने वालों को सलाम करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, आदाब। मेरा नाम मोहम्मद सरवर आलम। मैं अभी वर्तमान में आरजेडी का जिला अध्यक्ष और जिला परिषद चेयरमैन प्रतिनिधि भी हूँ। मैं राजनीतिक में 2014 से किशनगंज में सक्रिय हुआ और 2015 में मैंने जिला परिषद का इलेक्शन लड़ा और जीता। यहाँ के अवामों ने मुझे जिताया, मेरी वाइफ को। और अभी 2019 में हम लोग जिला परिषद चेयरमैन अध्यक्ष भी बने। और जहाँ तक मेरी पढ़ाई से रिलेटेड है, मैंने एमबीए किया है। ग्रेजुएशन मेरा जामिया मिल्लिया इस्लामिया से हुआ और फिर मैंने एमबीए किया। एमबीए करने के बाद मैंने कुछ दिनों तक जॉब भी किया। उसके बाद फिर जब घर आए तो चूँकि घर आने के बाद मेरे पापा बोले कि ठीक है, अपना बिज़नेस है, बिज़नेस सेटअप करो, तो फिर मैंने उनके साथ कंधे से कंधा मिला करके बिज़नेस सेटअप किया। बिज़नेस करने के बाद फिर पॉलिटिक्स में एक बहुत ही हमारे एक हमदर्द थे। एक दिन पंप में ऐसे ही बैठे हुए थे तो बात चली कि आपको जिला पार्षद लड़ना है। तो मैंने कहा भाई मैं जिला पार्षद नहीं लड़ पाऊँगा क्योंकि यहाँ के लोग मुझे पहचानते नहीं हैं। तो उन्होंने मेरे से कहा कि आप बस इतना समझ लीजिए कि आप इलेक्शन लड़िएगा तो आपको नहीं लड़ना है, आपके पापा को लड़ना है। यानी कि शाहिद साहब को हर कोई पहचानता है, आप शाहिद साहब का बेटा है ना, इतना ही काफ़ी, आप इलेक्शन लड़िए। फिर मैंने भी सोचा, फिर घर में बात हुई तो मैंने कहा चलो ठीक है। तो उसी में मेरी वाइफ को हम लोगों ने इलेक्शन लड़ाया और हम अपने क्षेत्र के तमाम अवामों का शुक्रिया अदा करते हैं कि पहली बार उन लोगों ने मेरे पे भरोसा दिलाया और मैंने उन लोगों से वादा किया था कि आप मुझे अगर जिला पार्षद बनाओगे तो इंशाअल्लाह चेयरमैन बनने के लिए जो भी करना होगा हम करेंगे। और मैंने उस वादे को पूरा किया और आपके बीच में आज हम राष्ट्रीय जनता दल के साथ साथ जिला परिषद अध्यक्ष प्रतिनिधि भी हैं।
दोस्तों, पहले तो मैं ये कहूँगा कि सवालों की सिलसिला जारी रहेगी क्योंकि बहुत सारे सवालात हैं। तो उससे पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। सर, सवालात बहुत सारे हैं और उसमें लगभग सेम सवाल बहुत सारे हैं। कुछ कुछ दोस्त हैं हमारे, उन लोगों का नाम मैं बताना चाहूँगा। जैसे कि आप रागिब राही साहब है, एमडी मतीन साहब है, चाँद साहब है, मिस्टर राही साहब है, जाबिर आलम, इन लोगों का सबका एक ही सवाल है कि आप आरजेडी के जिला अध्यक्ष हैं और आपके पिताजी भी रुचि ले रहे हैं विधानसभा इलेक्शन में, ऐसे में आप इलेक्शन लड़ेंगे या आपके अब्बू जान लड़ेंगे, इस बात को क्लियर कीजिए पहले।
सबसे पहले तो जितने सारों का नाम आपने बताया मैं सबको जानता हूँ और वो मुझे भी जानते हैं। मैं सब भाइयों को सिर्फ इतना कहूँगा कि आप लोग ने कहा कि मैं जिला अध्यक्ष हूँ, मैं राष्ट्रीय जनता दल परिवार का यहाँ पे मेन विंग का जिला अध्यक्ष हूँ, मैं राष्ट्रीय जनता दल को यहाँ आगे लेके जाऊँगा। राष्ट्रीय जनता दल के लिए उसको फैलाने के लिए उसको गांव-गांव तक पहुंचाना है, उसको हर बूथ तक पहुंचाना है। मेरा प्रयास है कि राष्ट्रीय जनता दल को जो सबसे अंतिम पायदान में जो बैठा हुआ व्यक्ति है उस तक पहुंचे राष्ट्रीय जनता दल। सिर्फ नाम का राष्ट्रीय जनता दल नहीं रहे, ये काम भी करके दिखाए। मैं संगठन में जिनको भी जोड़ता हूं, मैं मेरा एक प्राथमिकता रहती है, मैं उनको साफ कहता हूं कि हम लोग राष्ट्रीय जनता दल से जुड़े हुए हैं तो गरीब गुरबाओं की मदद होनी चाहिए ताकि एक राष्ट्रीय जनता दल का पहचान बने। तो मैं राष्ट्रीय जनता दल का कार्यकर्ता हूं। उन्होंने मेरे पे किशनगंज में विश्वास मेरे पे रखा है। मैं अपनी विंग को और अपने राष्ट्रीय जनता दल को मजबूत करने का काम किशनगंज में कर रहा हूँ। और रही बात, आपने कहा कि आपके पापा राष्ट्रीय जनता दल में मेहनत कर रहे हैं, वो बहुत पुराने राष्ट्रीय जनता दल है। तस्लीम साहब जब चक्का छाप में जब उनसे पहले राष्ट्रीय जनता लालू जी का चक्का छाप था, तब से मैं देखा हूँ कि मुन्ना मुश्ताक जी के साथ चक्का छाप, उसके बाद फिर तस्लीम साहब के साथ रहे हैं, तो उनका काम राष्ट्रीय जनता दल के साथ बहुत पहले से रहा है। और वो प्रत्याशी, एज ए प्रत्याशी अगर कहीं मेहनत कर रहे हैं तो उसमें मैं आपको आपके चैनल के माध्यम से कह देना चाहता हूं और सारे लोगों का दिमाग में ये बात डाल देना चाहता हूं कि मैं राष्ट्रीय जनता दल का एक कार्यकर्ता हूं, यहां का जिला अध्यक्ष हूं, मैं विधानसभा कैंडिडेट नहीं हूं। मैं आगामी विधानसभा 2020 नहीं लड़ने जा रहा हूं। टिकट राष्ट्रीय जनता दल में जो हमारे प्रदेश में बैठे हुए हैं तेजस्वी जी, उसके बाद लालू जी, जगदानंद बाबू और हमारे अब्दुल बारी सिद्दीकी साहब, जो भी शीर्ष नेता हैं, वो लोग तय करेंगे कि टिकट किशनगंज कोचाधामन में किनको दिया जाएगा। ये हम नहीं तय करने वाले हैं। और मैं अपने तरफ से आप लोगों को आश्वासन दिलाता हूं और मैं ये साफ कर देना चाहता हूं कि चाहे जो भी हो, सरवर आलम इलेक्शन 2020 राष्ट्रीय जनता दल या किसी भी चीज़ से नहीं लड़ने जा रही है।
सर, हमारे एक दोस्त हैं मेराज अनीस साहब, उनका सवाल ये है कि आप इतने कम समय में इतनी लोकप्रियता आपके अंदर में आ गई, युवाओं को लेकर के युवाएं आपको पसंद करने लगे हैं, तीनों एज के लोग आपको पसंद करने लगे हैं, तो इसका राज क्या है? आखिर लोग आपको इतना पसंद क्यों करते हैं? युवाओं युवाओं का ये सवाल है और ख़ासकर मेराज अनीस साहब का ये सवाल है।
मैं शुक्रिया अदा करता हूँ मेरे चाहने वाले जितने सारे लोग मुझे पसंद करते हैं, मैं बहुत आभारी हूँ उन लोगों का। और जहाँ तक रही बात की मैंने कम वक्त में, ये दरअसल आज जो मेरी अगर कोई इज्जत कर रहे हैं तो ये then मेरे पापा का है। बेस उन्होंने तैयार किया था, मैं उन्हीं के बेस को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। और जहाँ तक मेरा व्यक्तिगत रिलेशन, चाहे वो हमारे साथी युवा हो या हमारे गार्जियन समान कोई भी व्यक्ति हो, मैं सबकी इज्जत करता हूँ। और मैं पॉलिटिक्स को सिर्फ इतना जानता हूँ कि वे पॉलिटिक्स पाँच साल के लिए लोगों ने मुझे मौका दिया, मैं पाँच साल में कुछ ऐसा करूँ कि एक मेरा रिश्ता बने। अगले पाँच साल में चाहे मेरे पास पॉलिटिक्स रहे ना रहे, मैं यहाँ का जिला परिषद रहूँ ना रहूँ, लेकिन एक व्यक्तिगत तौर पे एक इंसान मैं यहाँ का रहूँगा। इसीलिए मेरी अपनी एक है कि पॉलिटिक्स को साइड करके मैं लोगों से अपना एक जो भी होता है खुल करके बात करने की कोशिश करता हूँ। मैं पक्ष विपक्ष में भरोसा नहीं करता। मैं सोचता हूँ कि एक इंसानियत हर नेता में होनी चाहिए, वही दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। और ये अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो मैं चाहता हूँ कि भाई सारे लोगों को ये अपनाना चाहिए, क्योंकि हम लोग एक समाज से जुड़े हुए हैं। मैं आपको सिर्फ एक छोटा सा मिसाल दूंगा कि तस्लीमुद्दीन साहब जब यहाँ से इलेक्शन हारे थे मुझे याद है और आप भी अगर जानते हैं तो तस्लीमुद्दीन साहब उस रीजन में सबसे ज़्यादा काम किए थे अपने इलाके में और वो इलेक्शन यहाँ से हार के गए थे। तो वो जीत हार एक नसीब की बात होती है, लेकिन व्यक्तिगत जो विचार होता है, व्यक्तिगत जो रिलेशन होता है, वो हमेशा बना रहना चाहिए। तो मेरी यही कोशिश रहती है कि मैं हर आदमी से दिल खोल करके मुलाकात करूँ, मिलूँ, उनसे अपनी सारी बात रखूँ।
सर, जैसे कि बिहार, इंडिया में बिहार और बिहार में सीमांचल, सीमांचल में किशनगंज, यहाँ के नब्बे फ़ीसदी लोग किसान हैं, खेती पे निर्भर हैं। तो उसमें हमारे रागिब साहब, रागिब राही साहब जो कि जनता से मैयारपुर से बिलोंग करते हैं, उनका सवाल है कि पार्टी अगर आपको टिकट देती है या आपके वालिद साहब को टिकट देती है और आपको जी जनता जीत जिता करके असेंबली भेजने की काम करती है, तो आपका सबसे पहला काम, सबसे पहला काम किसानों के लिए क्या होगा?
सर, मैंने आपको कहा कि मैं विधानसभा नहीं लड़ रहा हूँ, मैं पार्टी विशेष पे बात करूँगा। हमारे यहाँ से जो भी कैंडिडेट विधानसभा इलेक्शन लड़ेगा, जो भी यहाँ से जीत के जाएगा, और हमारी पार्टी का एक मेन अभी फोकस है, आप लोगों ने देखा है तेजस्वी जी गरीब गुरबा और किसान के हित में जो भी करना होता है, सबसे पहला एजेंडा हमारे लिए किसान, प्रवासी मजदूर और शिक्षा और गुणवत्ता जो काम होता है, आज इन सब चीज़ों पे हमारी पार्टी का सबसे ज़्यादा फोकस है। हम लोग किसानों को उचित दाम के लिए, मक्का के लिए हम लोगों ने काफ़ी प्रयास किया, लेकिन हमारी नहीं सुनी गई। क्योंकि हम लोग अभी विपक्ष में हैं, हम लोग आवाज़ उठा रहे हैं। आप देखे होंगे आइंदा आए दिन, चूँकि यहाँ की मीडिया, मैं नहीं कहना चाह रहा हूँ, लेकिन यहाँ की मीडिया ही नहीं, पूरे हिंदुस्तान में आपने मीडिया को देखा है, मीडिया हमारी बातों को आगे नहीं बढ़ाता है, तो हम लोगों ने सोशल मीडिया आप लोगों के माध्यम से ही लोगों तक आवाज़ पहुंचाने का काम किया है। और आप फेसबुक व्हाट्सएप में देखेंगे तो हर दिन हमारे तेजस्वी जी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और वो सबसे ज़्यादा किसान और मजदूरों की ही बात करते हैं। तो हम लोगों का शुरू से एक चीज़ रहा है कि किसानों को सम्मान दिलाना है, और हम लोगों की सरकार बनी तो हम लोग किसानों को सम्मान दिलाएंगे और हर हाल में दिलाएंगे।
सर, जैसे कि आप विपक्ष में हैं अभी और विपक्ष का रोल अदा कर रहे हैं, लेकिन शाहनवाज कल्लू साहब हैं जो कि जन अधिकार पार्टी से युवा अध्यक्ष हैं किशनगंज के, उनका सवाल ये है कि विपक्ष में आप लोग बैठे हुए हैं लेकिन विपक्ष का पूरा रोल पप्पू यादव जी उठा रहे हैं, ऐसा क्यों?
नहीं, विपक्ष का पूरा रोल पप्पू यादव जी उठा रहे हैं। देखिए, पप्पू यादव जी काम कर रहे हैं, मैं उनके काम की सराहना करता हूं। वो एक अच्छे नेता हैं, गरीब गुरबाओं से मिलते हैं, उनकी समस्याओं को जानने की कोशिश करते हैं। मैं उनके बारे में कुछ गलत नहीं कहूँगा, लेकिन आप विपक्ष एज ए विपक्ष आपने कैसे जान लिया कि राष्ट्रीय जनता दल काम नहीं कर रहा, विपक्ष का रोल नहीं निभा रहा है? किस मामले में, चाहे वो एनआरसी मामला हो, एनपीआर हो, या किसानों का मामला हो, या आरक्षण दिलाने की मामला हो या प्रवासी मजदूरों का हो या गाड़ी भेजने का हो या ट्रेन का किराया हो, डीजल पेट्रोल का मुद्दा हो, कौन ऐसा मामला है जिसमें विपक्ष नहीं आया है? आप मुझे बताइए। विपक्ष अपना काम बखूबी कर रहा है, चाहे वो जो हो। आप बताइए कौन सी पार्टी हम लोगों ने हम लोगों ने क्या नहीं किया? डीजल पेट्रोल के खिलाफ हम लोगों ने साइकिल रैली तक निकाला। इस तानाशाह सरकार के खिलाफ हम लोगों ने उन्हीं के अंदाज में थाली पीटा और उनको बताया। हम लोगों ने हर काम किया है, ऐसा नहीं है। विपक्ष बहुत अच्छे से काम कर रही है और विपक्ष का जो काम है वो हमारे तेजस्वी जी वहाँ बैठ करके बहुत अच्छे से कर रहे हैं।
सर, जैसे कि आपने एनआरसी को लेकर के कहा कि एनआरसी में आप लोगों की बहुत भागीदारी रही इस बिल को रोकने में, तो ऐसे में अभी जो हम आपके यहाँ पे विधायक हैं कोचाधामन में, वो सत्ता पक्ष से हैं। जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा कि एनआरसी कभी नहीं लागू होगी जब तक मुख्यमंत्री नीतीश कुमार रहेंगे। दूसरी बात, हम मैंने कहा कि आपने पहले भाजपा के नाम पर वोट मांगा, फिर भाजपा में जाके मिल गए, तो इस बार आपको क्यों वोट दे? तो उन्होंने कहा कि यहाँ पे बहुत सारे विकास किए हैं, तो विकास के नाम पर वोट मांगने का काम करेंगे तो आपको नहीं, आपको क्यों ऐसा लग रहा है कि आपके विपक्षी जो अभी सत्ता पक्ष में वो विकास नहीं किए हैं?
नहीं, आप कह रहे हैं कि विकास और आपने एनपी एनआरसी का मुद्दा कहा। एनआरसी में किसने सपोर्ट किया था बीजेपी को? जेडीयू वालों ने किया था। राष्ट्रीय जनता दल महागठबंधन में कौन आया था? जेडीयू वाले आए थे। उन्होंने सरकार किससे किसके साथ कमिटमेंट किया पब्लिक में आकर के कि मैं महागठबंधन का अंग हूं और महागठबंधन ने उसे मुख्यमंत्री बनाया। वो क्या किए? वो हमें महागठबंधन को ताक में रख करके जिसका वोट लिया उसके साथ उसको धोखा दे करके फिर कहाँ जाकर के मिल गया? बीजेपी के साथ। क्योंकि उनको पता है कि आगे इलेक्शन आना है और मुझे इलेक्शन लड़ना है, इलेक्शन लड़ना है तो मुझे सारे लोगों का वोट चाहिए। जब उसने देखा कि एक मास ये एनआरसी को लेकर के मेरे खिलाफ जा रहा है तो उन्होंने एक स्टेटमेंट निकाल दिया कि मैं यहाँ लागू नहीं होने दूंगा। आपने लिखित में क्या दिया है? आज तक एक लेटर दिखा दीजिए। आपने ये बता दीजिए कि विधानसभा से किसी चीज़ को पारित कर दिया है कि नहीं, मैं एनआरसी नहीं होने दे रहा हूं या एनआरसी नहीं होगा, ये लागू हो गया। ऐसा कुछ नहीं है। हमारे नेता लालू जी बोलते थे कि नीतीश कुमार के पेट में दांत है और वही है, वो अभी दबा के इसलिए रखा है कि उसको सत्ता में आना है। जिस दिन सत्ता में आ गया, मैं आप लोगों को यकीन के साथ कहता हूं कि अगर वो बंदा सत्ता में आया तो वो सबसे पहले एनआरसी लागू करेगा।
उसने हमेशा किया है। और मैं वर्तमान में कोचाधामन, आपने कहा कोचाधामन में विकास हुआ है, मैं मानता हूँ विकास हुआ है, लेकिन क्वालिटी कहाँ है आप बताओ कितने हैं? मैं नहीं कह रहा, आप मेरे साथ चलिए, मैं अपनी मोटरसाइकिल में दोनों भाई बैठते हैं, चलिए मुझे किधर से आप कोचाधामन घुसाइएगा, एक रोड आप लाइव दिखाइए और रोड दिखा दीजिए मुझे कि कितने रोड अच्छे हैं और कितना रोड खराब है। विकास हुआ, कहाँ है विकास? मैं भी देखना चाह रहा हूँ। क्वालिटी कहाँ है? एक रोड मैंने कुछ दिन पहले दिखा था कि एक रोड सतबिट्टा से जो बना है, उस रोड को आ, बनाया गया, रिपेयरिंग किया गया। रिपेयरिंग करने के दो दिन या तीन दिन के बाद हमारे गुफरान भाई उसको दिखा रहे थे कि पूरा रोड जो है जर्जर हो चुका है। क्वालिटी कहाँ है?
सर? लेकिन कहीं ना कहीं विधायक जी का कहना है कि पिछले छः सालों में जो काम हुआ है, चाहे वो स्कूल को लेके हो, कॉलेज को लेके हो, या फिर रोड को लेके हो, पुल को लेके हो, उन्होंने जितना विकास किया है उससे पहले कुछ भी काम नहीं हुआ था, उनका ये दावा है।